Hello and welcome to Great Online Academy. मेरा नाम है MD Shami. लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया कि सीआरएम के बेसिक्स क्या क्या हैं। आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे सीआरएम में किस टाइप्स के सेलिंग्स को प्रीफर किया जाता है, सीआरएम में सॉफ्टवेयर का इवोल्यूशन आज के टाइम तक कैसे हुआ, कैसे सॉफ्टवेयर अभी बहुत ही एडवांस है जो बहुत ही आसान तरीके से यूज किया जाता है, सीआरएम में मोबाइल एप्लीकेशन कौन कौन से लॉन्च हुए जो बहुत ही यूजर फ्रेंडली हैं। तो बच्चों, मैंने सारे टॉपिक्स को बहुत ही रिसर्च करके बनाया है। तो चलिए एक एक करके इन सारे टॉपिक्स को हम लोग समझते हैं। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे द्वारा दी गई हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। तो चलिए बच्चों, स्टार्ट करते हैं आज का पहला टॉपिक, टाइप्स ऑफ सेलिंग। तो चलिए हम लोग समझते हैं टाइप्स ऑफ सेलिंग को। टाइप्स ऑफ सेलिंग को मैं दो पेज में समझाऊंगा। पहले पेज में हम लोग जानेंगे डायरेक्ट सेलिंग को, कस्टमर वैल्यू सेलिंग को एंड क्रॉस सेलिंग को। डायरेक्ट सेलिंग जो है बच्चों, ये डायरेक्टली कंज्यूमर से इंटरेक्ट होता है। जब हम कोई प्रोडक्ट डायरेक्टली कंज्यूमर को बेचते हैं तो उसे डायरेक्ट सेलिंग कहा जाता है। कोई भी कंपनी डायरेक्ट सेलिंग बहुत ही कम इस्तेमाल करती है। जब वो नए प्रोडक्ट्स को लॉन्च करती है, उसका एनालिसिस करना चाहती है, तब वो डायरेक्ट सेलिंग करती है। और ये बहुत ही कम समय के लिए किया जाता है, ज़्यादा नहीं किया जाता है, क्योंकि हम कोई भी प्रोडक्ट को डायरेक्टली कंज्यूमर तक पहुंचाने के लिए बहुत सारे आदमी चाहिए जो हमेशा नहीं कंपनी कर सकती है। तो जब एनालिसिस करना होता है तभी डायरेक्ट सेलिंग करती है। आपने देखा होगा कि आपके पास कोई भी बंदा आता है और वो बोलता है कि मैं इस कंपनी से हूँ, इस कंपनी ने ये प्रोडक्ट को लॉन्च किया है, आप इसे ले लीजिए, इसके ये बेनिफिट्स हैं, ये आपको कम में पड़ेगा, और आपके बेनिफिट्स को गिनाएगा और बताएगा कि इसमें टैक्स नहीं लगेगा आपको, ये नहीं लगेगा, वो नहीं, कम प्राइस में पड़ेगा। तो वो कंपनी एक एनालिसिस करती है जो बहुत ही ज़रूरी होता है। ये कंपनी ये जानना चाहती है कि प्रोडक्ट्स को कस्टमर खरीदना चाहता है कि नहीं खरीदना चाहता है। ये सारे एनालिसिस कंपनी द्वारा की जाती है। ठीक है बच्चों, डायरेक्ट सेलिंग बहुत ही कम किया जाता है, इसीलिए तो इसको आप लोग समझ गए होंगे। नेक्स्ट टॉपिक सेलिंग जो है customer value selling. Customer value selling जो है हमारा, वो कंपनी जो है फोकस करती है कस्टमर्स के लाइफ में वैल्यू को ऐड करने के लिए। फॉर एग्जांपल जैसे मोबाइल है बच्चों, मोबाइल आज के टाइम में हर एक के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर किसी का मोबाइल टूट जाता है या गुम हो जाता है तो बहुत ही परेशान हो जाता है वो। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हम लोग उसके डिमेरिट्स या मेरिट्स को नहीं जानते हैं। बहुत लोग इसका गलत इस्तेमाल भी करते हैं और सही इस्तेमाल भी करते हैं। तो ये कोई नहीं सोचता है कि इसका इस्तेमाल क्या है या ये हमको क्या नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन उसके ये आपके लाइफ में वैल्यू ऐड करेगा, ये सब जानते हैं। इंटरनेट भी एक ऐसा ही एग्जांपल है, जब हम इंटरनेट लगवाते हैं तो उसके बेनिफिट्स या डिमेरिट्स को नहीं जानते हैं, बस हम इंटरनेट लगवा लेते हैं क्योंकि वो हमारे लिए यूजेबल है। नेक्स्ट जो सेलिंग है क्रॉस सेलिंग। क्रॉस सेलिंग में देखिए बच्चों, हम लोग जब किसी दुकान पे जाते हैं, कोई प्रोडक्ट्स को लेते हैं, तो वहाँ दुकानदार बोलता है कि आप ये भी ले लीजिए, आपके लिए ये भी यूज़फुल है। अगर वो अपने उसके बेनिफिट्स को बताएगा तो हम लोग उससे इंटरेक्ट हो जाते हैं और हो सकता है कि हम उस प्रोडक्ट को ले लें। आपने देखा होगा कि जब आप मैकडोनल्ड्स में जाएंगे तो वो क्या करते हैं कि अपने प्रोडक्ट्स का कॉम्बो पैक बना देते हैं, ताकि उनको ये बोलना ही ना पड़े कि ये सामान ले लीजिए या आप ये कोल्ड ड्रिंक ले लीजिए या फ्रेंच फ्राई ले लीजिए। वो डायरेक्टली कॉम्बो पैक में आपको बर्गर, देखिए यहाँ देख रहे होंगे आप क्रॉस सेल में डायरेक्टली बर्गर जो है या cold drink and French fries को बेच देते हैं। तो बच्चों, इन तीनों सेलिंग्स को आप लोग समझ चुके होंगे। चलते हैं नेक्स्ट पेज पे और समझते हैं कुछ और सेलिंग्स को। अगला सेलिंग है link selling, full line selling. Link selling जो है बच्चों, वो एक दूसरे सेलिंग्स के जुड़े हुए प्रोडक्ट्स को बेचने के लिए है। अगर हम किसी इलेक्ट्रिकल शॉप पे जाते हैं, वहाँ पे अगर रेडियो लेते हैं तो साथ में बैटरी बेचेगा, और अगर मोबाइल लेते हैं तो साथ में मोबाइल कवर बेचेगा, स्क्रीन गार्ड बेचेगा, बड़ा हेडफोन देगा मेरे को। और अगर टीवी लेते हैं तो साथ में स्पीकर देने की कोशिश करेगा और टीवी कवर देगा और पेन ड्राइव देगा। जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत हो सकती है वो सारे चीज़ों को वो बताएगा। तो लिंक सेलिंग आप लोग समझ चुके होंगे कि लिंक सेलिंग क्या होता है बच्चों। फुल लाइन सेलिंग जो है, फुल लाइन सेलिंग में जब किसी प्रोडक्ट्स को हम लेने जाते हैं तो वो आपको अगले प्रोडक्ट्स की ज़रूरत को बताएगा कि क्या आपको ज़रूरत है। जैसे मान लीजिए अगर हम किसी ब्यूटी शॉप पे गए तो अगर वहाँ लिपस्टिक लिए तो वो बताएगा कि आईलाइनर ले लीजिए, काजल ले लीजिए, मेकअप किट ले लीजिए, मेकअप फिक्सर ले लीजिए। तो फुल लाइन आप लोग समझ चुके होंगे। ये ध्यान दीजिएगा कि लिंक सेलिंग में प्रोडक्ट्स की ज़रूरत को बताया नहीं जाता, फुल लाइन सेलिंग में प्रोडक्ट्स की ज़रूरत को बताया जाता है और जुड़े हुए प्रोडक्ट्स को बेचते हैं। क्रॉस सेलिंग में ये ध्यान दीजिएगा, अंतर है कि क्रॉस सेलिंग जो है उसमें डिफरेंट प्रोडक्ट्स के कॉम्बिनेशन को बेचते हैं। तो बच्चों आप लोग ये दोनों सेलिंग समझ चुके होंगे। चलते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे, software evolution of CRM. Starting से हम लोग एक ही चीज़ों को समझते हुए चलेंगे, कैसे शुरुआत से लेके अभी तक का जो सॉफ्टवेयर इवोल्यूशन है, कैसे कैसे सॉफ्टवेयर एडवांस होते गया, इन सारी चीज़ों को हम लोग समझेंगे। 1990s के टाइम पे क्या हुआ, जब 1990s का वक्त चल रहा था उस वक्त पे जो सीआरएम मॉड्यूल था, जब हम लोग का बिजनेस ग्रो अप होता था तो सारे रिकॉर्ड्स को paper में किया जाता था। तो paper वर्क जो होता है, ये आप भी जानते हैं, बहुत ही लेंदी होता है, इसका रिकॉर्ड रखना बहुत मुश्किल होता है, कब क्या गुम हो गया। तब हमें वहाँ पे सॉफ्टवेयर का महसूस होने लगा। तो 1975 में स्प्रेडशीट लॉन्च हुआ, जो कि मेन फ्रेम कंप्यूटर में डायरेक्टली डाटा फीड करने के लिए इस्तेमाल होता था। मेन फ्रेम कंप्यूटर जो है वो डायरेक्टली सर्वर से कनेक्ट होता था। सर्वर मीन्स जहाँ पे डाटा हम लोग फीड करते हैं। इसको आप लोग समझ गए होंगे। फिर देखिए क्या हुआ कि 1982 में केट केस्टनबॉम और रॉबर्ट केस्टनबॉम ने डाटाबेस मार्केटिंग का कॉन्सेप्ट दिया। डाटाबेस मार्केटिंग का कॉन्सेप्ट जो है टोटली डिपेंडेंट है डाटा रिडक्शन टेक्निक पे। डाटा रिडक्शन टेक्निक क्या होता है, ये हम लोग सेलेक्टिव कस्टमर का इस्तेमाल करते हुए, सेलेक्टिव कस्टमर को चॉइस करते हुए हम लोग इस्तेमाल करते हैं। सेलेक्टिव कस्टमर मैंने आपको बताया था।
जैसे आप किसी शॉप पे जाते हैं, अगर मोमोज खाते हैं तो कौन सा मोमोज खा रहे हैं, तो वो जो शॉपकीपर है वो आपको कैटेगरी वाइज डिवाइड कर लेगा, तो वो डाटा रिडक्शन टेक्निक का इस्तेमाल करता है, उसी पे बेस्ड है डाटा डाटाबेस मार्केटिंग। अगला जो सॉफ्टवेयर लॉन्च हुआ, फिर आप लोग देखिए 1993 में टॉम सिबल नाम का जो व्यक्ति था, इसने पहला सीआरएम प्रोडक्ट को लॉन्च किया, सिबल सिस्टम। सिबल सिस्टम है टोटली सीआरएम मॉड्यूल पर डिपेंडेंट है। ये बहुत ही लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का सॉफ्टवेयर था। इसमें जो है ये जो टॉम सिबल है ये ओरेकल कंपनी में काम करता था। ओरेकल कंपनी में काम करते हुए इसने अलग से ये सिबल सिस्टम लॉन्च किया था, जो कि इसमें सारे जो सुधार है ये होते गए, फिर ओरेकल ने इसे खरीद लिया। पर 1990s के टाइम में कुछ ईआरपी कंपनीज थी, जब सिबल सिस्टम आ गया तो आने के पहले उन्होंने क्या किया कि 1990s के टाइम पे ईआरपी कंपनी जो थी ओरेकल, सैप, पीपल सॉफ्ट, इन्होंने एम्बेडेड सीआरएम मॉड्यूल बनाया। एम्बेडेड सीआरएम का मतलब है एम्बेडेड मीन्स जो चीज़ें हिडन हो, कोड्स जो होते थे उसके सीआरएम मॉड्यूल के कोड्स होते थे हिडन, इसको हम लोग कोई भी एडिटिंग नहीं कर सकते हैं इसमें। अगला जो है पहला मार्केट में लॉन्च हुआ, पहला ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर लॉन्च हुआ सीआरएम का, शुगर सीआरएम, जिसमें हम लोग एडिटिंग कर सकते हैं। अगर उसमें कोई भी ज़रूरत महसूस होता है कि कोई भी इम्प्रूवमेंट हो सके, कोई भी कहीं पे भी डाटा अगर फंस रहा है, कहीं पे ज़रूरत महसूस हो रहा है, तो डायरेक्टली हम डिकोड करके उसको इम्प्रूव कर सकते हैं। इन सारे चीज़ों को आप ध्यान से डायरेक्टली समझ लीजिए। सारी चीज़ों को मैं डिटेल में अगले लेक्चर में बताऊंगा, ठीक है। वहाँ पे और भी डिटेल हम लोग जानेंगे, समझेंगे। डायरेक्टली इनसे क्वेश्चंस आएंगे आपको, डेट वाइज कौन से सॉफ्टवेयर लॉन्च हुए। चलते हैं हम लोग अगले टॉपिक पे, जिसका नाम है mobile applications evolution in CRM. सबसे पहला जो मोबाइल एप्लीकेशन है सिबल सिस्टम ने लॉन्च किया था, सिबल सेल्स हैंडल 1999 में। सिबल सिस्टम जो मैंने पिछले आपको सॉफ्टवेयर इवोल्यूशन में बताया कि टॉम सिबल ने सिबल सिस्टम को लॉन्च किया था, तो सिबल सिस्टम ने ही ये 1999 में लॉन्च किया सेल्स हैंडल। ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सबसे पहला मोबाइल एप्लीकेशन है बच्चों। नेक्स्ट जो मोबाइल एप्लीकेशन हैं वो लेटेस्ट मोबाइल एप्लीकेशन जो 2021 में लॉन्च किए गए। पहला है Zoho CRM. Zoho CRM mobile application जो है ये मेन फोकस किया गया है सीआरएम के प्राइसिंग वैल्यू पे कस्टमर को कैसे हम कम प्राइस में इफेक्टिव प्रोडक्ट दे सकते हैं। तो ये जो सीआरएम एप्लीकेशन है जब आप रन करेंगे तो सीआरएम का जो सॉफ्टवेयर है वो डिपेंडेंट है टोटली कस्टमर इफेक्टिव प्राइसिंग पे। अगला जो सीआरएम मोबाइल एप्लीकेशन है पाइप ड्राइव, ये मेन प्रीफर करता है कि पाइपलाइन मैनेजमेंट सिस्टम पे काम करता है। पाइपलाइन मैनेजमेंट सिस्टम मीन्स जब हम कस्टमर्स को वन टू वन एक बाई एक जोड़ते हैं तो कस्टमर्स के साथ रिलेशन हम कैसा बनाते हैं, उन सारी चीज़ों को हम एक पाइपलाइन की तरह देख सकते हैं। अगला जो है HubSpot CRM. HubSpot CRM best CRM application है किस रिस्पेक्ट में, जिनको कोई पैसा ही नहीं खर्च करना है, फ्री, जो फ्री एप्लीकेशन यूज करना चाहते हैं, सीआरएम का यूज करना चाहते हैं, उन लोगों के लिए ये हब स्पॉट सीआरएम। अगला जो एप्लीकेशन है जेंडेक्स सेल, जेंडेक्स सेल जो है अपने टेक्सटिंग के प्रोस्पेक्ट के लिए जाना जाता है। जब आप प्रोडक्ट को बेचते हैं, आपको कभी भी देखे होंगे जब कैंटा बिल शोरूम से या फिर स्पाइकर शोरूम या किसी भी शोरूम से अगर आप कपड़ों को ख़रीदते हैं तो आपको मेल आता होगा, टेक्स्ट आता होगा, सॉरी टेक्स्ट आता होगा कि मेरे दुकान में ये नए प्रोडक्ट्स आए हैं, नए फ्रेश अराइवल हुआ है, आप हमारे दुकान पे विजिट करिए और फ्रेश फ्रेश अराइवल को देखिए और ख़रीदिए। ठीक है बच्चों, अगला जो सीआरएम एप्लीकेशन है फ्रेश वर्क सीआरएम और सेल्स फोर्स सीआरएम, ये दोनों जो है सीआरएम एप्लीकेशन ये मेनली फोकस है कि ये बेस्ट इसलिए है क्योंकि ये अपॉइंटमेंट इसमें हम ले सकते हैं, ईमेल के द्वारा हम कस्टमर्स को बता सकते हैं और कांटेक्ट कर सकते हैं बिना एप्लीकेशन को लीव किए हुए। जब एप्लीकेशन हम रन करेंगे मोबाइल में, सीआरएम को जब रन करेंगे, उनको चलाएंगे, तो हम अपॉइंटमेंट भी फिक्स कर सकते हैं अपने कस्टमर के कस्टमर से कि आप आइए हमारी दुकान पे, नए प्रोडक्ट्स जो हैं उनको देखिए, उनके बेनिफिट्स को समझिए, उनका ट्रायल लीजिए और ये आप, आपको अगर अच्छा लगे तो उसको ख़रीदिए, बुक करिए। तो चलिए बच्चों, ये सारे पॉइंट्स आप समझ गए होंगे। मैंने एक एक पॉइंट को बहुत ही अच्छे से समझाया आपको। इनकी आप नोट्स बना लीजिए या हमारे पीडीएफ को फॉलो कीजिए। पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, जिसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। Thank you for watching my video बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।